SSC GD का शंखनाद हो चुका है, वैकेंसी आ चुकी है। आपके पास जो शेष समय है वो आपके लिए बहुत ही अमूल्य है। इस शेष समय में आपको केवल तैयारी करनी है और ऐसे विषय अध्यापकों और संस्था के साथ तैयारी करनी है जो अनुशासित हों और केवल अनुशासित तरीके से पढ़ाते हों। Target with alok online institute केवल पढ़ाने में ही भरोसा करता है। पाँच नवंबर से हम पूरी तैयारी के साथ इसकी कक्षाओं को प्रारंभ कर रहे हैं और इस बैच का हमने नाम रखा है समग्र बैच। SSC GD के समग्र बैच में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ है। बहुत ही न्यूनतम फीस रखी गई है। यह केवल बैच नहीं है बल्कि आपके चयन के लिए संपूर्ण पैकेज है, जिसमें आपको डेली छह घंटे की क्लासेज हैं, आपके संपूर्ण नोट्स हैं, लाइव डाउट सेशन है, पचास से ज्यादा आपको हम लोग लाइव प्रैक्टिस कराएँगे, पंद्रह मॉक टेस्ट हैं, टेस्ट सीरीज है, सब कुछ जो आपके लिए जरूरी है वो इस बैच में उपलब्ध है। तो पांच नवंबर अब दूर नहीं है। आज से आप लोग प्रवेश प्रक्रिया सुनिश्चित कराइए। पांच तारीख से डेली छह से सात घंटे आप हमारे साथ दीजिए, हम आपको प्रैक्टिस भी कराएंगे, हम आपके टेस्ट भी लेंगे, हम आपको डेली पढ़ाएंगे भी, हम आपका सेल्फ असेसमेंट भी करवाएंगे, हम देखेंगे कि आप कितना बेहतर कर रहे हैं और उसकी पूरी रिपोर्ट हम आपको भी देंगे। समस्त नोट्स जो की नोट्स हैं, जो SSC GD के हिसाब से हैं, वो बनाए गए हैं रिसर्च करके, और ऐसा नहीं कि किसी भी परीक्षाओं के नोट्स हम आपको दे रहे हैं। तो बेहतर तैयारी के लिए आप समग्र बैच को चुनिए। समग्र बैच में प्रवेश प्रक्रिया प्रारंभ है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन पर नंबर भी दिख रहे हैं। निःशुल्क टेलीग्राम चैनल को वहां पे ज्वाइन कर लीजिए। आज से आप डेमो कक्षाएं भी देख रहे हैं और ये हमारे काउंसलर सदस्यों के नंबर है। इन काउंसलर सदस्यों के नंबर्स पर फोन करके भी आप समग्र बैच में प्रवेश ले सकते हैं। जब हम किसी परीक्षा की तैयारी करते हैं बेटा, तो जो बचा हुआ समय होता है वो बहुत जरूरी समय होता है हमारे लिए। Target with alok online institute का ऑनलाइन एजुकेशन में एक रिकॉर्ड रहा है, हमने ढेरों चयन दिए हैं बेटा। ऑनलाइन को भी हम ऑफलाइन कल्चर में बहुत बेहतर तरीके से पढ़ाते हैं। तो आप अपनी संस्था के साथ SSC GD की तैयारी करिए। निश्चित रूप से आपका ये निर्णय आपके भविष्य को बदलने वाला होगा और आप अपनी एक सीट निश्चित रूप से पक्की करेंगे। अनंत शुभकामनाओं के साथ आज से आप विषय के डेमो का आनंद लीजिए। अब अगली आवाज आपके विषय अध्यापक की होगी और आप देखिए कैसे कक्षाएं आपको पढ़ाई जाएंगी। धन्यवाद।
नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का TargetOn ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में। मैं एनके सिंह आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। SSC GD का शंखनाद हो चुका है और आप सभी ये जानते हैं कि SSC GD में जीएस एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा और उस जीएस के खंड में विज्ञान की क्या महत्वपूर्ण भूमिका है ये किसी से छुपी नहीं हुई है। आप ये सभी जानते हैं कि ये विज्ञान विषय वह सब्जेक्ट है जो आपको जीएस के खंड में लीड दिलवाएगा।
तो आप सभी ये जानते हैं कि SSC GD आप सभी लोगों के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी के रूप में है और निश्चित रूप से आप सभी लोगों को इसको भुनाने का प्रयास करना चाहिए। और जब साथ TargetOn जैसी एक महत्वपूर्ण, एक मजबूत टीम हो जो किसी भी प्रकार की कोई भी परीक्षा हो, उन सारी परीक्षाओं को सफल करवाने का मद्दा रखती हो, तो निश्चित रूप से आपको इस टीम से जुड़ना चाहिए। मैं एनके सिंह आज SSC GD में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाला हूं जिसका नाम है न्यूट्रिशन, जिसका नाम है पोषण। ये एक ऐसा टॉपिक है कि आपको एक सवाल मिल जाएगा। मैं दो लेक्चर लूंगा इस टॉपिक पर और उसके पश्चात आप प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर सॉल्व करिएगा। निश्चित रूप से एक प्रश्न आपको हर एक पेपर में इस टॉपिक से देखने को मिल जाएंगे। तो बिना किसी भूमिका के सीधे आते हैं टॉपिक पर। पोषण क्या है? पोषण ध्यान से समझने का प्रयास करिए। हमारा मानव शरीर ये तभी तक कार्य करता रहेगा जब तक इसके पास में ऊर्जा रहेगी, जब तक इसके पास में एनर्जी रहेगी। और एनर्जी कोशिका के पास तब तक रहेगी जब तक इस कोशिका के पास ग्लूकोज रहेगा। ग्लूकोज क्या है? ग्लूकोज एक प्रकार का सेलुलर फ्यूल होता है जिसे हम कोशिकीय ईंधन कहते हैं। सवाल पूछा गया है कि कौन ऐसा संरचना है जिसको हम कोशिकीय ईंधन के रूप से जानते हैं, तो उत्तर होगा हमारा ग्लूकोज। ग्लूकोज वह पेट्रोल है जिसकी सहायता से ये मानव शरीर जैसी गाड़ी जो है आगे चलती है अपने जीवन में। तो जब हम पोषक पदार्थों को ग्रहण करते हैं, जब हम न्यूट्रिएंट्स को ग्रहण करते हैं, तो पोषक पदार्थों को ग्रहण करने की क्रिया पोषण कहलाती है। आसान शब्दों में इसको समझते भी चलते चलिएगा, लिखते भी चलिएगा। आप सीधे और आसान शब्दों में ये कहेंगे कि पोषक पदार्थों को ग्रहण करने की क्रिया है ना, पोषक पदार्थों को ग्रहण करने की क्रिया, पोषक पदार्थों को, पोषक पदार्थों को, पोषक पदार्थों को ग्रहण करने की क्रिया, ग्रहण करने की क्रिया, ग्रहण करने की क्रिया, ग्रहण करने की क्रिया को पोषण कहा जाता है, न्यूट्रिशन कहा जाता है। जब हम न्यूट्रिएंट्स को ग्रहण करते हैं तो यही क्रिया पोषण कहलाती है। न्यूट्रिएंट्स का उद्देश्य समझना जरूरी है। न्यूट्रिएंट्स हम इस वजह से ग्रहण करते हैं, पोषक पदार्थ हम इस वजह से ग्रहण करते हैं क्योंकि हमारी पूरी शारीरिक क्रियाकलाप अच्छे ढंग से संचालित होती रहे।
अब ये जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ये जो पोषक पदार्थ होते हैं, इनमें कार्बन है या नहीं है, कार्बन पाया जाता है कि कार्बन नहीं पाया जाता है, इसके बिहाफ पर अगर हम बात करें तो ये न्यूट्रिएंट्स दो प्रकार के होते हैं। ये पोषक पदार्थ दो प्रकार के पाए जाते हैं। एक पहला पोषक पदार्थ होता है जिसको हम बोलते हैं कार्बनिक पोषक पदार्थ। नाम से ही स्पष्ट हो रहा होगा कि ये ऐसा पोषक पदार्थ है जिसमें कार्बन पाया जाता होगा। और ये दूसरा पोषक पदार्थ है जिसे हम कहेंगे अकार्बनिक पोषक पदार्थ, और इसके नाम से यह स्पष्ट हो रहा होगा कि इसमें कार्बन नहीं पाया जाता होगा। तो ऐसा कोई भी भोजन हम करते हैं जिसमें कार्बन पाया जाएगा वो कार्बनिक के अंतर्गत आएगा, और ऐसी कोई भी संरचना या ऐसा कोई भी फ़ूड सबस्टेंस जिसको हम ग्रहण करते हैं जिसमें कार्बन नहीं पाया जाएगा उसको हम अकार्बनिक के अंतर्गत रखेंगे। कार्बनिक की अगर बात हम करें, कार्बनिक की अगर हम बात करें तो कार्बनिक में कौन-कौन से संरचनाएँ आएँगी, ध्यान से समझिएगा। इसमें सबसे पहले आपको यह ध्यान देना है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट बहुत महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, याद रख लीजिएगा, और बहुत डिटेल में हम पढ़ने की कोशिश भी करेंगे। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट याद रख लीजिएगा। इसके बाद आता है वसा, कार्बोहाइड्रेट, इसके बाद आता है वसा। वसा के बाद अगर हम बात करेंगे तो इसी में आता है प्रोटीन, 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 और याद रख लीजिएगा इसी में चौथे पॉइंट पर विटामिन, चौथे पॉइंट पे याद रख लीजिएगा विटामिन। तो कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन और विटामिन ये ऐसे पोषक पदार्थ हैं जिनमें कार्बन पाया जाता है, इसी वजह से इनको कार्बनिक पोषक पदार्थ कहा जाता है। और अकार्बनिक पोषक पदार्थ ऐसे पोषक पदार्थ होते हैं जिनमें कार्बन नहीं पाया जाता है। और इनमें अगर हम बात करेंगे, इनमें दो चीजें आती हैं, दो संरचनाएँ बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगी। एक कौन सी है? मिनरल्स, खनिज तत्व, और दूसरा होता है जल। खनिज तत्व और जल बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, ये अकार्बनिक पोषक पदार्थ के अंतर्गत आते हैं। तो याद रख लीजिएगा, पोषक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, एक कार्बनिक पोषक पदार्थ, दूसरा अकार्बनिक पोषक पदार्थ। कार्बनिक पोषक पदार्थ वे पोषक पदार्थ होते हैं जिनमें कार्बन पाया जाता है, और इनमें कौन-कौन से पोषक पदार्थ आएँगे ये चीजें दिमाग में क्लियर होनी चाहिए। सवाल यहीं से पूछ दिया जाएगा, सवाल यहीं से पूछ दिया जाएगा कि कार्बनिक पोषक पदार्थों के अंतर्गत कौन सी संरचना नहीं आती, ये तीन ऑप्शन दे देगा और एक चौथा, तो याद रख लीजिएगा ये दो अकार्बनिक होंगे और ये चार कार्बनिक के अंतर्गत आएँगे।
अब यहाँ से हम थोड़ी सी चीज़ों को आगे लेकर जाते हैं। ध्यान से समझना, ये जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन है, ध्यान दीजिएगा, ये जो कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन है, ये ऐसे पोषक पदार्थ होते हैं, ये ऐसे पोषक पदार्थ होते हैं जिनको हम मुख्य पोषक पदार्थ कहते हैं। इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम मुख्य पोषक पदार्थ कहते हैं, मुख्य पोषक पदार्थ कहते हैं, मुख्य पोषक पदार्थ, याद रख लीजिएगा। और जितने भी मुख्य पोषक पदार्थ होते हैं, इनकी आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है। मानव शरीर को इनकी आवश्यकता अधिक मात्रा में होती है। किसकी अपेक्षा? इसकी अपेक्षा, इसकी अपेक्षा। तो ये मुख्य पोषक पदार्थ होते हैं। कौन कौन से? कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन। और याद रख लीजिएगा, ये जो विटामिन होता है, विटामिन, इसे सहायक आहार कारक कहा गया है विज्ञान में। सहायक आहार कारक कहा गया है। यह सवाल पूछा गया है कई बार कि सहायक आहार कारक किसे कहा जाता है, तो सहायक आहार कारक विटामिन को कहा जाता है। और वहीं पर अगर बात करेंगे खनिज तत्व और जल की, तो ये दो ऐसे पोषक पदार्थ हैं जो मानव शरीर में, जो मानव शरीर में उपापचयी क्रियाओं के नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। ये खनिज तत्व और जल, ये दो ऐसे पोषक पदार्थ हैं जो मनुष्य की उपापचयी क्रियाओं में, जो मनुष्य की उपापचयी क्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। उपापचयी क्रियाओं में, अब आपको समझ में आ रहा होगा कि सर ये उपापचयी क्रियाओं का नाम तो पहली बार हम सुन रहे हैं। ये उपापचयी क्रियाएँ हैं क्या, ये मेटाबॉलिक फ़ंक्शन है क्या? तो उपापचयी क्रियाएँ वह क्रिया होती है जो हमारे शरीर में किसी न किसी चीज़ का निर्माण करती है या किसी न किसी चीज़ को विध्वंस करती है। आप सभी ये जानते हैं, एक तरफ़ जो है ग्लूकोज का विखंडन होकर ऊर्जा मिल रही है, एक तरफ़ आप ये देख रहे हैं कि विभिन्न प्रकार के छोटे-छोटे सबस्टेंस मिलकर बड़े पदार्थों को निर्माण कर रहे हैं। एक तरफ़ हमारा आरबीसी निर्मित हो रही है, दूसरी तरफ़ हमारी आरबीसी नष्ट हो रही है। तो ये जो निर्माण और ये जो विध्वंस चलता रहता है, इनको समूह, सामूहिक रूप से हम उपापचयी क्रियाओं का नाम देते हैं। इन्हीं को विज्ञान में हम मेटाबॉलिक फ़ंक्शन कहते हैं। तो हमारे शरीर में ये जितनी भी मेटाबॉलिक प्रक्रियाएँ चलती हैं, जितनी भी कोशिकाएँ बनती रहती हैं, जितनी भी कोशिकाएँ बिगड़ती रहती हैं, इन सब में एक खनिज तत्व और जल की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यहाँ पर कुछ बातों को और नोट डाउन करिएगा जो सवाल के रूप में पूछे जा सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, ये दोनों उपापचयी क्रियाओं के महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। और याद रख लीजिएगा, ये कार्बोहाइड्रेट और वसा, ये कार्बोहाइड्रेट और वसा, ये कार्बोहाइड्रेट और वसा ये दो ऐसे पोषक पदार्थ होते हैं जो मानव शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करते हैं। ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करते हैं, ऊर्जा प्रदान करना यानी कि वह ऊर्जा जिसकी सहायता से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ या आप पढ़ रहे हैं या मैं चल रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ, ये सारी की सारी जो एनर्जी है, इस एनर्जी को देने वाला कौन है? ये कार्बोहाइड्रेट और वसा है। कार्बोहाइड्रेट और वसा से ही आपको ऊर्जा मिलेगी। और ये प्रोटीन का कार्य करता है सर। तो प्रोटीन याद रख लीजिएगा, प्रोटीन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है, यह मानव शरीर में संरचनात्मक क्रियाओं में भाग लेता है। यह मानव शरीर में संरचनात्मक क्रियाओं में भाग लेता है। संरचनात्मक क्रियाओं का मतलब नहीं समझ में आया तो सुनिए, संरचनात्मक क्रियाओं का मतलब है ये हमारे शरीर की संरचना के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। ये हमारे शरीर की संरचना के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। जैसे कौन-कौन सी संरचना? कोई भी हमारे शरीर में कोशिका को निर्मित करना होगा तो कौन निर्मित करेगा? प्रोटीन। कोई ऐसी अस्थि नहीं है, कोई ऐसी मांसपेशी नहीं है, हमारे शरीर की कोई ऐसी कोशिका नहीं है जिसके निर्माण में ये सेल महत्वपूर्ण भूमिका न निभाता हो। तो सेल जो है, सेल की निर्माण में कौन भूमिका निभाएगा? प्रोटीन। और अगर कोई कोशिका क्षतिग्रस्त हो गई है, अगर कोई कोशिका नष्ट हो गई है, तो याद रख लीजिएगा, जो है कोई कोशिका क्षतिग्रस्त है, नष्ट हो गई है, तो उसकी मरम्मत करने की ज़िम्मेदारी, उसकी भरपाई करने की ज़िम्मेदारी भी किसकी होती है? प्रोटीन की। तो जितने भी स्ट्रक्चरल कार्य हैं, उन सारे स्ट्रक्चरल कार्य के लिए कौन जिम्मेदार होता है? प्रोटीन। अभी मैं एक रूपरेखा, एक खाका खींच रहा हूँ। अभी मैं एक एक करके सारी चीजों को हम डिटेल से हम बात करना प्रारंभ करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट पर, फिर वसा पे, फिर प्रोटीन पे, फिर विटामिन पे, और ऐसे करके हम कहां पे आएंगे? जल पर आएंगे, ठीक है। आशा करूंगा कि चीजें आपको क्रिस्टल क्लियर हो रही होंगी, है ना। जो लोग भी वीडियो को देख रहे हैं, निश्चित रूप से कमेंट्स बॉक्स में जरूर जाके बोलिएगा कि आपको सारी बातें समझ में आई अथवा नहीं आई। अब इसके बाद हम बात करते हैं सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट पे, ठीक है। सबसे पहला पोषक पदार्थ जो है उसका नाम क्या है? उसका नाम है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है कार्बोहाइड्रेट। बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है कार्बोहाइड्रेट, ध्यान से देखिएगा क्या क्या इसमें सवाल के रूप में <clears throat> क्वेश्चंस बन सकते हैं। देखिएगा कार्बोहाइड्रेट जो है, सबसे बड़ी बात कि कार्बोहाइड्रेट याद रख लीजिएगा, ये कार्बन, ये हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इन तीनों को मिलाने से बनता है।
जब कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन को, जब कार्बन हाइड्रोजन ऑक्सीजन को हम एक अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में मिलाते हैं, एक अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में मिलाते हैं, तो हमको कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति होती है। जैसे अभी मैं कार्बोहाइड्रेट में एग्जांपल बहुत ढेर सारे दूँगा, लेकिन अभी समझिए, जैसे दिमाग में बनाइए C six C H twelve O six, जिसको आप ग्लूकोज कहते हैं, तो सी एच ओ का जो अनुपात होता है, यानी कि कार्बन हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात होता है, वो एक अनुपात दो अनुपात एक होता है। तो ये बात याद रख लेना। अब यहाँ पे दूसरी बात याद रख लीजिएगा कि ये जो कार्बोहाइड्रेट होता है, ये मानव शरीर को ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करता है, और ये ऊर्जा प्रदान करता है कितना प्रतिशत करता है, तो याद रख लीजिएगा मानव शरीर को जो लगभग 70% एनर्जी होती है, लगभग 70% जो एनर्जी होती है, वह एनर्जी जिस एनर्जी की सहायता से मैं कार्य कर रहा हूँ, जिसकी सहायता से मैं दौड़ रहा हूँ, चल रहा हूँ, बोल रहा हूँ, या आप कार्य कर रहे हैं, उसका लगभग 70% हिस्सा जो कोऑर्डिनेट करता है वो कौन करता है, वो कार्बोहाइड्रेट करता है। तो कार्बोहाइड्रेट का सबसे प्रमुख कार्य होता है ऊर्जा प्रदान करना। ये हमारे शरीर को लगभग 70% एनर्जी देने का कार्य करता है। तो ज़ाहिर सी बात है 30% कौन देगा, वसा देगा, क्योंकि यही दो ही तो मैंने आपको बताया है कि दो ही ऐसे पोषक पदार्थ हैं जो हमारे शरीर में ऊर्जा देने का कार्य करेंगे, तो लगभग 70%, ठीक है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करी जाए, एक सवाल बहुत बढ़िया बनता है कि जब हम, जब हम एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट का विखंडन करते हैं, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट का विखंडन करते हैं, तोड़ते हैं, जलाते हैं, विघटित करते हैं, ऑक्सीकरण करते हैं, ये सारे शब्द दिया रहेगा, तो कितनी ऊर्जा निकलती है? तो याद रख लीजिएगा ऊर्जा निकलती है 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है, 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है। अगर सवाल ये पूछा जाए कि कार्बोहाइड्रेट है ना, अगर सवाल ये पूछा जाए कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट के विखंडन से कितनी ऊर्जा निकलती है, तो आप बोलेंगे सर ऊर्जा निकलती है 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलती है, ठीक है। तो ये तीन महत्वपूर्ण बात सबसे प्राइमरी लेवल पे याद रखेंगे कि ऊर्जा देगा कितना परसेंट, 70% ऊर्जा देगा। एक ग्राम को जलाएँगे तो 4.2 किलो कैलोरी ऊर्जा निकलेगा। और ये बना किसका होता है, तो ये कार्बन का बना है, हाइड्रोजन का बना है, ऑक्सीजन का बना है। किस अनुपात में बना है, एक अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में ये बना हुआ है, ठीक है।
अब यहाँ से बात को थोड़ी सी आगे लेकर जाते हैं। अब थोड़ी सी हम आगे की कड़ी में बात करते हैं। ये जो कार्बोहाइड्रेट होता है, ये कार्बोहाइड्रेट कितने प्रकार का होता है? तो ये कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम इसके प्रकार पर बात करते हैं। देखिए, ये जो कार्बोहाइड्रेट होता है, ये कार्बोहाइड्रेट कितने प्रकार का होता है? सर ये कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार का होता है, ठीक है। कितने प्रकार का होता है कार्बोहाइड्रेट? ये कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार का होता है, ठीक है, तीन प्रकार का होता है। कौन कौन से? पहला जो कार्बोहाइड्रेट है इसको हम बोलते हैं मोनोसैकेराइड। पहला जो कार्बोहाइड्रेट होता है इसको बोलते हैं मोनोसैकेराइड। दूसरा होता है डाइसैकेराइड, तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड, ठीक है। पहला कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या है? पहले कार्बोहाइड्रेट का नाम है, ध्यान दीजिएगा, मोनो। ये शब्द को पकड़िएगा, मोनो। मोनो का मतलब होता है एक, और सैकेराइड का मतलब होता है शर्करा। सैकेराइड का मतलब क्या होता है? शर्करा, यानी कि इसको आप बोल सकते हैं हिंदी में एक अणुक शर्करा, ठीक है। हिंदी में इसको आप क्या बोल सकते हैं? इसको आप बोल सकते हैं एक अणुक शर्करा। इसको आप एक अणुक शर्करा भी कह सकते हैं, एक अणुक शर्करा। तो पहला हो गया मोनोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, ठीक है। दूसरा कौन सा है? दूसरा है डाइसैकेराइड। डाई है ना, डाई का मतलब क्या होता है? दो। डाई का मतलब क्या होता है? दो। तो डाइसैकेराइड। दूसरा क्या होता है? डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ठीक है। और तीसरा क्या होता है? तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड। तीसरा क्या होता है? तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड। तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड। तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, ठीक है, पॉलीसैकेराइड। पॉली का मतलब क्या होता है? पॉली का मतलब होता है बहुत ढेर सारे या दो से अधिक। तो डाइसैकेराइड का मतलब क्या होता है? इसको हिंदी में बोल सकते हैं द्विअणुक शर्करा। इसको हिंदी में क्या बोल सकते हैं? द्विअणुक शर्करा। इसको बोल सकते हैं द्विअणुक शर्करा कह सकते हैं। और ये जो पॉलीसैकेराइड है, इस पॉलीसैकेराइड को आप बोल सकते हैं बहु अणुक शर्करा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं बहु अणुक शर्करा। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं बहु अणुक शर्करा कहते हैं, बहु अणुक शर्करा यानी कि पॉलीसैकेराइड। तो याद रख लीजिएगा, ये कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार का है। अब यहां पे बहुत ढेर सारे सवाल बनते हैं, है ना। कौन ऐसा कार्बोहाइड्रेट है जो मोनोसैकेराइड के अंतर्गत आता है, कौन ऐसा है जो डाइसैकेराइड के अंतर्गत आता है, कौन ऐसा है जो पॉलीसैकेराइड के अंतर्गत आता है, है ना। तो वो पहली चीज सीखनी होगी। वो चीज मैं सिखाऊं उससे पहले एक बात को ध्यान से समझना।
अगर पूछा जाए कि कार्बोहाइड्रेट में सबसे सरल कौन सा कार्बोहाइड्रेट होगा और सबसे जटिल कौन सा कार्बोहाइड्रेट होगा, सबसे सरलतम कार्बोहाइड्रेट कौन है और सबसे जटिलतम कार्बोहाइड्रेट कौन है? अब आप ही बताइए कि एक लोगों को तोड़ना आसान है या फिर बहुत ढेर सारे लोग, बहुत ढेर सारे लोग मिले हुए हैं, उनको तोड़ना, विखंडित करना आसान है कि एक लोगों को? ज़ाहिर सी बात है आप उत्तर करेंगे सर एक। इसी वजह से एक अणुक शर्करा सबसे सरल शर्करा होती है, याद रख लीजिएगा, सबसे सरल शर्करा होती है मोनोसैकेराइड और सबसे जटिल शर्करा कौन होती है? पॉलीसैकेराइड। ये आसानी से टूट जाएगी, ये आसानी से टूट जाएगी, ये आसानी से विखंडित हो जाएगी, ये आसानी से ऑक्सीकृत हो जाएगी और फटाक से ऊर्जा दे देगी और ये जल्दी नहीं घुलेगी, ये जल्दी नहीं टूटेगी, ये जल्दी नहीं विखंडित होगी और ये जल्दी ऊर्जा देने का कार्य नहीं करेगी। तो अगर पूछा जाए कि सबसे पहले ऊर्जा देने का कार्य कौन करता है तो मोनोसैकेराइड, और सबसे बाद में कौन ऊर्जा देने का कार्य करता है? पॉलीसैकेराइड। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि मोनोसैकेराइड है सरल, है ना, और पॉलीसैकेराइड है क्या? सबसे जटिल। तो यहाँ पे ये बात क्लियर हो गई होगी कि सबसे सरल कौन है, सबसे जटिल कौन है, सबसे पहले कौन ऊर्जा देगा, सबसे बाद में कौन ऊर्जा देगा। अब यहाँ पर हम बात करना प्रारंभ करते हैं कि मोनो, डाई, पॉली के अंतर्गत कौन-कौन से कार्बोहाइड्रेट आते हैं, ठीक है। देखिए मोनोसैकेराइड की अगर हम बात करें तो मोनोसैकेराइड के अंतर्गत बात करेंगे तो मोनोसैकेराइड के अंतर्गत पहला जो कार्बोहाइड्रेट आता है, जो पढ़ना है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, उसकी अगर हम बात करेंगे तो पहला कार्बोहाइड्रेट है, उसका नाम है ग्लूकोज, ठीक है। पहला जो कार्बोहाइड्रेट है उस पहले कार्बोहाइड्रेट का नाम है ग्लूकोज। तो याद रख लीजिएगा ग्लूकोज एक प्रकार का मोनोसैकेराइड है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे, इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा फ्रैक्टोज। दूसरा कौन सा है? फ्रैक्टोज। तो याद रख लीजिएगा ये ग्लूकोज और फ्रैक्टोज ये मोनोसैकेराइड है। ये कौन है? ये मोनोसैकेराइड्स के अंतर्गत आएँगे। क्लियर है पॉइंट? और ये जो डाइसैकेराइड है, इस डाइसैकेराइड की अगर बात करेंगे तो इसके अंतर्गत क्या होगा? इसके अंतर्गत क्या होगा? तीन कार्बोहाइड्रेट याद रख लीजिएगा। एक का नाम क्या है? एक का नाम है, एक का नाम क्या है? एक का नाम है माल्टोज, एक का नाम है माल्टोज, ठीक है। और दूसरे का नाम क्या है? दूसरे का नाम है सुक्रोज, दूसरे का नाम क्या है? सुक्रोज। और तीसरे का नाम क्या है? तीसरे का नाम है लैक्टोज, तीसरे का नाम क्या है? लैक्टोज, लैक्टोज। तो लैक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज, ठीक है। ये किसके अंतर्गत आएँगे? ये डाइसैकेराइड के अंतर्गत आएँगे। और अगर पॉलीसैकेराइड की बात किया जाए तो पॉलीसैकेराइड के अंतर्गत याद रख लीजिएगा, इसके अंतर्गत आता है स्टार्च। इसके अंतर्गत कौन सा आता है? इसके अंतर्गत आता है स्टार्च। इसके अंतर्गत और क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है ग्लाइकोजन।
इसके अंतर्गत कौन सा आता है? इसके अंतर्गत आता है ग्लाइकोजन। इसके अंतर्गत और क्या आता है? इसके अंतर्गत आता है काइटीन। इसके अंतर्गत आता है काइटीन। याद रख लेना, मैं किरेटीन नहीं बोल रहा हूँ, किरेटीन होता तो प्रोटीन होता, मैं बोल रहा हूँ काइटीन। तो स्टार्च हो, ग्लाइकोजन हो, काइटीन हो और सेलुलोज हो। कौन हो? सेलुलोज। कौन हो? सेलुलोज। सेलुलोज हो, सेल्यूलोज। तो सेलुलोज जो है यह एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट होते हैं। अभी मैं सारी चीजों को अच्छे ढंग से डिफाइन कर रहा हूँ, बस ध्यान से सुनते चलिएगा मेरी कहानी को। ये जो मोनोसेकेराइड होते हैं, जितने भी मोनोसेकेराइड हैं, उन सारे के सारे के सारे के सारे मोनोसेकेराइड का फॉर्मूला क्या होता है? उनका फार्मूला होता है, जितने भी मोनोसेकेराइड है उनका फार्मूला होता है C six H twelve O six, यही फार्मूला होगा। यानी कि अगर सवाल आपसे पूछा जाए कि ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है, C six H twelve O six होगा सर, ओके कोई बात नहीं। फ्रक्टोज का फार्मूला क्या होगा? यही होगा, सी सिक्स होगा, एच ट्वेल्व होगा और ओ सिक्स होगा। यहाँ पे एक अणुक शर्करा है, ये क्या है? द्विअणुक शर्करा। जब दो मोनोसेकेराइड को मिलाते हैं, ठीक, जब दो मोनोसेकेराइड को मिलाते हैं तब क्या बनता है? डाइसेकेराइड। तब क्या बनता है? डाइसेकेराइड। भाई दो है तो दो अणुक है तो किसको मिलाया गया? मोनो को। जब मोनो को आपस में मिला दिया गया तो बन गया क्या? डाइसेकेराइड। जैसे समझना यहाँ पे, अगर सवाल ये पूछा जाए, अगर ये सवाल ये पूछा जाए कि ये बताइए, ये बताइए, ये बताइए, ये माल्टोज का निर्माण कैसे हुआ? तो माल्टोज का निर्माण हुआ जब एक ग्लूकोज का अणु, जब एक ग्लूकोज का अणु दूसरे ग्लूकोज के अणु से मिला, एक ग्लूकोज जब दूसरे ग्लूकोज से मिला तो क्या बन गया? माल्टोज। और जब एक ग्लूकोज जो होता है, जब किससे मिल जाए? फ्रैक्टोज से। एक ग्लूकोज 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 मिल गया तो माल्टोज, ग्लूकोज और फ्रैक्टोज मिल गया तो क्या बन जाएगा? ग्लूकोज और फ्रैक्टोज मिल जाता है, फ्रैक्टोज मिल जाता है तो क्या बन जाता है? तो सुक्रोज बन जाता है, है ना, सुक्रोज बन जाता है। और याद रख लीजिएगा यहाँ पे एक और है, है ना, मैंने उसको लिखा नहीं है उस <clears throat> क्योंकि उसकी बहुत उपयोगिता नहीं है, सवाल नहीं बनता है, लेकिन याद रख लीजिएगा इसी में एक और आता है ग्लैक्टोज, है ना, इसी में क्या आता है? ग्लैक्टोज। तो जब ग्लूकोज के साथ में ग्लैक्टोज मिलता है, ग्लूकोज हर जगह पे रहेगा, याद रख लीजिएगा, ग्लूकोज हर जगह पे रहेगा। तो जब ग्लूकोज, ग्लूकोज के साथ में क्या मिलता है? ग्लैक्टोज। जब ग्लूकोज के साथ में क्या मिलता है? ग्लैक्टोज। जब ग्लूकोज के साथ में क्या मिलता है? ग्लैक्टोज। तो ग्लूकोज के साथ में जब ग्लैक्टोज मिलता है तो क्या बनता है? लैक्टोज बनता है। तो देखो दो मोनोसैकेराइड जब आपस में मिले जब दो मोनोसैकेराइड जब आपस में मिले तब बनता है क्या? द्वि अणुक शर्करा, ठीक है। तो क्या सर हम दो अणुक शर्करा, एक अणुक शर्करा सी सिक्स है, एच ट्वेल्व है, ओ सिक्स फार्मूला है, तो क्या इसी का दो गुना कर देंगे तो डाइसेकेराइड मिल जाएगा? ना जी ना, ध्यान समझना। यहाँ पे मैं दूसरे स्लाइड पे जा रहा हूं, फिर मैं वापस आऊंगा। देखो, जब दो मोनोसैकेराइड को मिलाते हैं, ध्यान से सुनना, ये पहला मोनोसैकेराइड हो गया, ये पहला मोनोसैकेराइड हो गया और ये दूसरा मोनोसैकेराइड हो गया, ये दूसरा मोनोसैकेराइड हो गया। जब दो मोनोसैकेराइड को मिलाते हैं तो डाइसैकेराइड मिलता है, डाइसैकेराइड मिलता है, ये सही है। लेकिन यहां पे एक बात याद रख लेना, एक जल का अणु निकलना चाहिए। एक जल का अणु निकलता जब है तब डाइसैकेराइड का निर्माण होता है। एक जल का अणु जब निकलता है तब जाकर बनता है क्या? डाइसैकेराइड, ठीक है। जैसे फार्मूला क्या बनेगा, फार्मूला को देखते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो चीजें आसान रहेंगी, रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मोनोसैकेराइड का फार्मूला क्या लिखा है सर आपने? सी सिक्स लिखा है, एच ट्वेल्व लिखा है, ओ सिक्स लिखा है। फिर दूसरा मोनोसैकेराइड यानी कि सी सिक्स एच ट्वेल्व और क्या ओ सिक्स, क्लियर पॉइंट। अब यहां पे अगर देखा जाए तो एक जल निकल जाना चाहिए, एक जल का अणु निकल जाएगा। देखिए कार्बन पे कोई असर नहीं पड़ेगा तो सी क्या हो जाएगा, सी सिक्स यहां है, सिक्स यहां है, छह छह कितना हो गया बारह, तो सी ट्वेल्व हो गया। एच की बात करेंगे तो बारह यहां है, बारह यहां पे चौबीस और दो निकल गया है, यानी कि ट्वेंटी टू। यहां पे ऑक्सीजन छह है, यहां पे छह है, छह दूनी की कितना हो गया बारह और एक ऑक्सीजन निकल गया, यानी कि क्या हो गया इलेवन। यानी कि डाइसैकेराइड के अंतर्गत जितने भी कार्बोहाइड्रेट आएंगे उनका फार्मूला क्या निकलकर सामने आ गया, उनका फार्मूला निकल के आ गया C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven, ठीक है। तो आपने लिख लिया क्या, डाइसैकेराइड में जितने भी हैं इनका फार्मूला क्या हो गया, C six sorry C twelve, C twelve H twenty two, H twenty two O eleven, है ना, ये फार्मूला निकल के आ गया। अब माल्टोज का पूछे, चाहे सुक्रोज का पूछे, चाहे लैक्टोज का पूछेगा, आप फार्मूला यही बताएंगे, सी ट्वेल्व होता है, एच ट्वेंटी टू होता है और ओ इलेवन होता है, ठीक है। पॉलीसेकेराइड का क्या फार्मूला होगा सर? पॉलीसेकेराइड का मालूम ही नहीं है भाई कि दो मिलेगा कि चार मिलेगा कि दस मिलेगा कि पचास मिलेगा कि पांच सौ मिलेगा कि पांच हजार मिलेगा।
मालूम ही नहीं कितने कार्बोहाइड्रेट को मिलाएँगे, कितने कार्बन को मिलाएँगे, कितने वसा को, कितने ऑक्सीजन को मिलाएँगे। तो इस वजह से इसका फार्मूला रिजिड नहीं है, इसके फार्मूले को नहीं समझाया जा सकता है, इसके फार्मूले को नहीं बताया जा सकता है। तो इस वजह से इसका कोई भी फार्मूला नहीं है, ये चीज याद रख लेना है, ठीक है। अब ये चीज आपने बहुत अच्छे ढंग से समझ लिया। अब इन सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट जो हैं इनसे रिलेट करके खूब जबरदस्त तरीके से सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एक एक करके पहले हम बात करते हैं। पहले हम बात करेंगे किस पे, पहले हम बात करेंगे ग्लूकोज पर, ठीक है। ग्लूकोज से क्या-क्या सवाल बनता है इसको देख लेते हैं फटाफट। ग्लूकोज, ग्लूकोज के विषय में पहले पॉइंट से याद रख लीजिएगा कि ग्लूकोज जो है इसे रक्त शर्करा कहा जाता है। अगर सवाल ये बने कि ऐसा कौन सा है <clears throat> कार्बोहाइड्रेट जिसको रुधिर शर्करा कहा जाता है, तो ग्लूकोज। ऐसा कौन है जो सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट है, तो याद रख लीजिएगा सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट, सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट कौन है, वो ग्लूकोज है। ये इतना सरल है कि इसका पाचन ही नहीं होता है। सवाल पूछा गया है ऐसा कौन सा कार्बोहाइड्रेट है जिसका पुनः पाचन नहीं होता है, ठीक है। ऐसा कौन है जिसका पुनः पाचन नहीं होता है, ऐसा कौन सा है जिसका पुनः पाचन नहीं होता है, तो वह है कार्बो, कहो ना ग्लूकोज। और ग्लूकोज के विषय में याद रख लीजिएगा, ग्लूकोज एक ऐसा है, ग्लूकोज एक ऐसा शर्करा होता है, ग्लूकोज ऐसा शर्करा होता है जो अंगूर में भी पाया जाता है। तो अगर पूछा जाए कि अंगूर की शर्करा किसे कहा जाता है, यानी कि अंगूर में मिठास का कारण कौन बनता है, तो अंगूर में मिठास का कारण कौन बनता है, ग्लूकोज। तो रुधिर शर्करा ग्लूकोज सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट का ग्लूकोज। पुनः पाचन किसका नहीं होता, ग्लूकोज का। और अंगूर की शर्करा के नाम से भी किसको जाना जाता है, ग्लूकोज को जाना जाता है। तो ये भी बात याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब ग्लूकोज के विषय में आपने जान लिया होगा, तो अब बात बढ़ते हैं अगले, अगले कार्बोहाइड्रेट। अगला क्या था, फ्रैक्टोज, ठीक है, फ्रैक्टोज। फ्रैक्टोज के विषय में अगर आप बात करेंगे तो याद रख लीजिएगा, फ्रैक्टोज के विषय में याद रख लीजिएगा कि फ्रैक्टोज एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट होता है, एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट होता है जो सभी, अगर पूछा जाए कि फलों में, फलों में मिठास का कारण, मिठास किसकी वजह से होता है या फलों में पाई जाने वाली शर्करा कौन सी है, तो उत्तर हमारा होगा फ्रैक्टोज। फ्रैक्टोज ये फलों में पाई जाने वाली शर्करा होती है। इसके बाद अगर बात किया जाए, इसके बाद अगर बात, अब कहेंगे सर अंगूर, अंगूर भी तो फल है। अरे भाई अंगूर भी फल है, लेकिन उसमें भी ग्लूकोज पाया जाता है, याद रख लीजिएगा। ग्लूकोज की वजह से वो मीठा लगता है, ना कि फ्रैक्टोज। वो अपवाद में आप रख सकते हैं। यहां पे एक बात याद रख लीजिएगा, एक और सवाल पूछा जाता है, शहद में, शहद में, शहद की शर्करा, ठीक है, शहद की शर्करा किसे कहा जाता है? शहद की शर्करा किसे कहा जाता है? या ऐसी कौन सी शर्करा है जो शहद में, जो हनी में मिठास का कारण बनती है, तो उस शर्करा का नाम होता है फ्रक्टोज, ठीक है, ये भी बात याद रख लीजिएगा। इसके बाद अगर बात किया जाए, इसके बाद अगर बात किया जाए फ्रक्टोज से, <clears throat> तो फ्रक्टोज के विषय में एक पॉइंट और याद रख लीजिएगा। यह, यह प्रकृति में पाई जाने वाली, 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 जाने वाली सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है, याद रख लीजिएगा। अगर पूछा जाए कि प्राकृतिक रूप में, प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली सबसे मीठी शर्करा का नाम क्या है, तो फ्रक्टोज है। ये प्राकृतिक रूप से है, याद रख लीजिएगा। लेकिन अगर कृत्रिम रूप से पूछा जाए, ठीक है, कृत्रिम रूप से, यहीं पे एक आप नोट करके एक पॉइंट लिख सकते हैं, यहीं पर एक नोट करके एक पॉइंट आप लिख सकते हैं, ठीक है, नोट करके एक पॉइंट जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, नोट डाउन करके जरूर पॉइंट लिख लीजिएगा कि सैकेरीन, सैकेरीन, सैकेरीन सबसे मीठी, सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है, सबसे मीठी शर्करा है जो कि, जो कि कृत्रिम रूप से, जो कि कृत्रिम रूप से, जो कि कृत्रिम रूप से निर्मित है, जो कि कृत्रिम रूप से निर्मित है, ठीक है। तो याद रख लीजिएगा, अगर ये आर्टिफिशियल ढंग से बनाई गई है, कौन सी शर्करा? सैकरीन। सैकरीन जो है, याद रख लीजिएगा, सैकरीन ये कृत्रिम रूप से आर्टिफिशियल ढंग से बनाई गई है। सैकरीन बेसिकली बेचारे मधुमेह रोगियों के लिए है। मधुमेह रोगी बेचारे चाय नहीं पी पा रहे थे, तो सैकरीन का निर्माण किया गया। तो सैकरीन की ये विशेषता होती है कि अगर सैकरीन चाय में मिला दिया जाए या किसी भी उत्पाद में मिला दिया जाए तो मिठास तो देगा, लेकिन ग्लूकोज के लेवल को नहीं बढ़ाएगा, तो जिससे मधुमेह रोगी भी मिठास का आनंद ले सकते हैं। आजकल के जो बिस्किट होते हैं, अगर आप उनमें देखेंगे अच्छे बिस्किट में, तो उसमें लिखा रहता है सैकेरीन शर्करा, यानी कि वो मीठा तो लगेगा लेकिन आपके शरीर में वो ग्लूकोज के लेवल को बढ़ने नहीं देगा। तो ये बड़ा अच्छा माना जाता है, है ना। तो सैकेरीन याद रख लीजिएगा। और ये फ्रक्टोज के विषय में ग्लैक्टोज भी आता है, लेकिन ग्लैक्टोज आपको पढ़ना नहीं है, ग्लैक्टोज से संबंधित कोई सवाल नहीं पूछा जाता है, फिर भी जानते रहिएगा कि ग्लैक्टोज दूध में पाया जाता है और ऊँटनी के दूध में, है ना, ऊँट का फीमेल ऊँटनी, ऊँटनी के दूध में ग्लैक्टोज सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। अब आते हैं माल्टोज पर, माल्टोज पर बात कर लेते हैं। माल्टोज जो होता है, ठीक है, माल्टोज के विषय में देखते हैं। माल्टोज के विषय में एक पॉइंट याद रख लीजिएगा कि ये जो माल्टोज है इसे अनाज की शर्करा कहा जाता है, ठीक है, याद रख लीजिएगा। अगर पूछा जाए कि अनाज की शर्करा किसे कहा जाता है, अनाज की शर्करा किसे कहा जाता है, तो याद रख लीजिएगा अनाज की शर्करा माल्टोज को कहा जाता है। अनाज की शर्करा किसे कहा जाता है? अनाज की शर्करा माल्टोज को कहा जाता है। हम रोटी गर्म खाते हैं, चबाते हैं, तो हमको रोटी मीठी लगती है, तो वो रोटी मीठी क्यों लगती है? माल्टोज की वजह से। और जैसा कि अभी पीछे मैंने आपको बताया कि माल्टोज एक डाइसैकेराइड है और ये तब निर्मित होगा जब ग्लूकोज के अणु को किसके साथ मिला दिया जाए, ग्लूकोज, यानी ग्लूकोज को ग्लूकोज के साथ में जब मिलाया जाता है तब क्या प्राप्त होता है, तब माल्टोज की प्राप्त होती है। माल्टोज के बाद आगे बात कर लेते हैं, माल्टोज के आगे बात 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 कर लेते हैं। अगला है सुक्रोज। अगला कौन सा है? अगला है सुक्रोज। सुक्रोज की अगर हम बात करेंगे, सुक्रोज की अगर हम बात करेंगे तो सुक्रोज के संदर्भ में ये बात याद रख लीजिएगा कि सुक्रोज एक ऐसी शर्करा होती है जो शुगर केन में, यानी कि गन्ने में, गन्ने में, में पाई जाने वाली, गन्ने में पाई जाने वाली, गन्ने में पाई जाने वाली शर्करा कौन है? तो गन्ने में पाई जाने वाली शर्करा कौन है? ये है सुक्रोज है। और सुक्रोज के विषय में एक पॉइंट और याद रख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब ग्लूकोज को, जब ग्लूकोज को किसके मिलाते हैं, फ्रैक्टोज से मिलाते हैं, तो ग्लूकोज को फ्रैक्टोज से मिलाने पर क्या बनता है, सुक्रोज बनता है, जो कि गन्ने में पाई जाने वाली जो है शर्करा होती है, ठीक है। अब यहां पे आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। इसके बाद याद रख लीजिएगा, इसके बाद याद रख लीजिएगा, सुक्रोज के बाद मैंने आपको बताया लैक्टोज, मैंने आपको बताया क्या, लैक्टोज। लैक्टोज की प्राप्ति कैसे होती है? तो लैक्टोज की प्राप्ति मैंने आपको बताया कि जब ग्लूकोज को, जब ग्लूकोज को, जब ग्लूकोज को किससे मिलाते हैं, ग्लैक्टोज से मिलाते हैं। जब ग्लूकोज को ग्लैक्टोज से मिलाते हैं तब बनता है लैक्टोज। लैक्टोज किसमें पाया जाता है? मदर मिल्क में, ठीक है। मानव माता, मानव माता के दूध में जो मिठास होता है, मदर मिल्क में जो शर्करा होती है, जो मिठास होती है, है ना, वो किसकी वजह से होती है? वो यहाँ पे एक पॉइंट मैं थोड़ा सा संशोधन कर देता हूं कि पहले आप लिख लीजिएगा मिल्क में शर्करा। जो मिल्क में, जो दूध की शर्करा होती है, कोई दूध हो, उस दूध में पाई जाने वाली जो शर्करा है, जो मिठास की अनुभूति कराएगा, उसका नाम क्या है? उसका नाम है लैक्टोज। लेकिन अगर पूछा जाए कि ये सर्वाधिक मात्रा में कहां पे मिलती है, तो याद रख लीजिएगा सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में यह, यह मदर मिल्क में पाई जाती है, है ना। सर्वाधिक मात्रा में यह मदर मिल्क में पाई जाती है, मदर मिल्क में पाई जाती है, ठीक है। तो ये बात याद रख, मदर मिल्क में पाई जाती है, ठीक है, मदर मिल्क में पाई जाती है। अब यहां पे समझो बात को, ऐसे नहीं कहा गया है कि मां के दूध का कर्ज आसानी से नहीं चुकाया जा सकता है। मां का दूध यूनिक होता है अपने आप में, जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि ये कितना महत्वपूर्ण होता है। किसी भी बच्चे के जन्म के पश्चात जो मां का पहला गाढ़ा पीला दूध आता है उसको कोलेस्ट्रम कहा गया है विज्ञान में। कोलेस्ट्रम एक ऐसा दूध है जो ह्यूमन या एक बच्चे के इम्यून सिस्टम को मेंटेन करता है। दुनिया की कोई भी एंटीबॉडी उस कोलेस्ट्रम की बराबरी नहीं कर सकता है। यानी कि हम जो अपने चारों तरफ वायरस जीवाणुओं से घिरे हैं, हम लड़ पा रहे हैं उसी कोलेस्ट्रम की वजह से। और सबसे ज्यादा जो मीठा दूध है, आज आपको पता चल गया वो किसमें है, वो लैक्टोज जो है, जिसकी वजह से दूध मीठा होता है, वो किसमें पाया जाता है? वो मदर मिल्क में पाया जाता है, मां के दूध में, और ह्यूमन मदर मिल्क में। याद रख लीजिएगा, मैं सारे एनिमल्स की मैं बात नहीं कर रहा हूं, ये अपने आप में एक बड़ा यूनिक जो है प्रश्न बनता है, इसको याद रख लीजिएगा। लैक्टोज के बाद अब बात करते हैं पॉलीसेकेराइड में। पॉलीसेकेराइड में कौन-कौन से आते हैं, इनमें देख लेते हैं। पहला आता है स्टार्च, ठीक है। स्टार्च के विषय में एक पॉइंट याद रख लीजिएगा कि स्टार्च प्लांट यानी कि पौधों में, पौधों में संचित भोज्य पदार्थ। अगर सवाल ये पूछा गया कि पौधों में संचित भोज्य पदार्थ का नाम क्या है, तो पौधों में संचित भोज्य पदार्थ का नाम स्टार्च है, ठीक है, स्टार्च है। अगर पूछा जाए ग्लाइकोजन के संदर्भ में क्या खास बात है, ये सारे के सारे पॉलीसेकेराइड हैं, तो याद रख लीजिएगा कि जंतुओं में, जंतुओं में संचित भोज्य पदार्थ का नाम, जंतुओं में संचित भोज्य पदार्थ का नाम क्या है? तो जंतुओं में संचित भोज्य पदार्थ का नाम है ग्लाइकोजन। एक और दिया गया था सेलुलोज, सेल्यूलोज, सेलुलोज के विषय में याद रख लीजिएगा, सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट, सर्वाधिक मात्रा में, सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट, सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट, सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली कार्बोहाइड्रेट कौन है? वो है सेलुलोज। कागज, सेलुलोज बेसिकली आगे मैं बताऊंगा कि जो पौधों का सेल वॉल होता है वो किसका बना होता है? सेलुलोज का बना होता है, ठीक है। तो पौधे से जो भी उत्पन्न होते हैं, जो भी उत्पाद, चाहे फल हो, चाहे लकड़ी हो, चाहे कागज हो, कुछ भी हो, उसमें सेलुलोज अनिवार्य रूप से पाया जाता है। तो अगर पूछा जाए कि प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है, तो सेलुलोज पाया जाता है। और हाँ, एक और मिला था काइटिन। तो काइटिन याद रख लेना, कवक का सेल वॉल किसका बना होता है? कवक का सेल वॉल, कोशिका भित्ति कवक का काइटिन का बना होता है। इसके अलावा इन, इसके अलावा जो जानवरों, है ना, कुछ ऐसे एनिमल होते हैं, एनिमल होते हैं, उन एनिमल के बाह्य कंकाल, एक्सोस्केलेटन, बाह्य कंकाल के निर्माण में भी ये सहायता करता है। बाह्य कंकाल में उसके शरीर पर बाल आ जाएंगे, उसके नाखून आ जाएंगे, ये जो संरचनाएं होती हैं ये सारे के सारे एक्सोस्केलेटन का हिस्सा होती हैं, ये सारी की सारी संरचनाएं बाह्य कंकाल का हिस्सा होती हैं, ठीक है। तो आज हमने कार्बोहाइड्रेट को कवर किया, ठीक है। आज हमने किसको कवर किया? आज हमने कार्बोहाइड्रेट को कवर किया। कार्बोहाइड्रेट का जो टॉपिक है मैंने कवर कर लिया। अब हम बात करेंगे वसा और प्रोटीन पर। नेक्स्ट लेक्चर में हम वसा और प्रोटीन को देख लेंगे, फिर विटामिन्स, फिर खनिज तत्व और जल, ठीक है। आशा करूंगा कि पूरी की पूरी बात आपको अच्छे ढंग से समझ में आई होगी, क्रिस्टल क्लियर हुआ होगा, ठीक है। जितने भी पॉइंट्स को मैंने लिखाया है, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अपनी कॉपी में मेंशन कर लीजिएगा, ठीक है। सवाल जो पूछे जाएंगे या जो पूछा गया है वो आपको कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट से अगर सवाल पूछा गया है तो आप देखेंगे कि सारी की सारी चीजें जो हैं यहीं से आपको अवेलेबल होंगी, यहीं से सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। और फिर से मैं कहूंगा कि बिना देर किए हुए जबरदस्त तरीके से इस बैच में एडमिशन लेकर महासंग्राम की तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। जो जितना जल्दी तैयारी करेगा उसके सफल होने के चांसेस उतना ही आगे बढ़ जाएंगे। Wish you very all the best. आप सभी लोगों को बहुत शुभकामनाएं। खूब अच्छे से पढ़िए, जबरदस्त तरीके से पढ़िए, परिणाम के लिए पढ़िए। Thank you.